हाय एवरीवन, देखिए विंटर तो अभी बहुत दूर है, पर विंटर का गुलाब किस तरीके से अब खिल रहे हैं। आज जुलाई मंथ का लास्ट डे है। जुलाई अगस्त में इस तरह मेरा गुलाब खिल रहे हैं मेरा बालकनी garden में। तो विंटर में किस तरीके से गुलाब खिलते हैं आप तो पिछले साल का वीडियो देखे ही होंगे। तो आपका गुलाब का plant में ना कोई फूल खिल रहे हैं ना कोई ग्रोथ है, इस तरह आपका गुलाब plant नहीं है। तो आज का जो fertilizer और आज का जो गुलाब का केयर आपके साथ शेयर कर रही हूँ, अभी से कर लीजिए तो बहुत ही जल्दी यानी सात दिन के अंदर ही आपका गुलाब का plant में ग्रोथ आना शुरू हो जाएगा। और फूल का बात करूँ तो गुलाब का plant में जितना ग्रोथ आएगा उतना ही फूल खिलते रहेगा। देखिए कलरफुल कितना सारा फूल आप खिल रहे हैं, कुछ फूल स्पेंड हो गए हैं और कलियां भी बनते जा रहे हैं। तो हर तरीके का गुलाब का ये जो स्टेज है फूल खिलने का आपको मेरा garden में दिखने को मिलेगा। तो आज का जो fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, इस fertilizer को इस्तेमाल करने से पहले आपको दो प्रोसेस पहले कर लेना है जो मैंने ऑलरेडी कर चुकी हूँ। सबसे पहले आपको गुलाब का मिट्टी को अच्छा से गुड़ाई करके एक दिन के लिए धूप में छोड़ देना है। उसके बाद नेक्स्ट डे आपको हल्का सा पानी दे के plant का सॉइल को थोड़ा सा मॉइस्चर बना के रखना है। उसके बाद ही आज जो fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ उसको आपको plant में दे देना है। fertilizer के लिए आपको कोई बाहर जाने का यानी मार्केट जाने का ज़रूरत नहीं है। घर का सामान कोई इस्तेमाल करके एकदम फ्री का fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एक नॉर्मल fertilizer शेयर कर रही हूँ और उसी का ही एक एडवांस fertilizer भी इसी वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि fertilizer के बिना गुलाब plant में ना ग्रोथ आएगा ना फूल खिलेगा। तो आपको पहले मैंने दिखा दिया, देखिए हर कोई गमले का मिट्टी आपको थोड़ा सा नमी दिख रहे हैं। सिर्फ मैंने ये काम कर रही हूँ, जो स्प्रेंट flower है उसको मैं हटा रही हूँ और जो पत्ता खराब हो रहे हैं, इक्का दुक्का पत्ता ही खराब हुआ है उसको भी मैं काट करके हटा रही हूँ। और जो पहले आपको प्रोसेस बोला है मिट्टी को गुड़ाई कर लेना है और सनलाइट भी देना है, वो मैं कर चुकी हूँ और पानी तो दे ही चुकी हूँ। तो ये दो प्रोसेस मैंने ऑलरेडी कर लिया है। तो सिर्फ स्पेंड flower मैं उसको कट कर रही हूँ, तो न्यू ग्रोथ आना बहुत ही जल्दी शुरू हो जाएगा plant में। तो आपको भी इसी के तरह ही हल्का, देखिए बहुत ही इजी काम है पर ये बहुत ही ज़रूरी है हमारा गुलाब plant के लिए। जितना ही आप ये सॉफ्ट प्रूनिंग करेंगे उतना ही आपका plant में ग्रोथ भी आना चालू हो जाएगा, फूल भी खिलेगा।
और इस टाइम आपका गुलाब plant में कोई हार्ड प्रूनिंग नहीं करना है। इस तरीके से सॉफ्ट प्रूनिंग कर लीजिए और अच्छे से चेक करते रहिए कि आपका गुलाब का कोई ब्रांच काला यानी ब्लैक तो नहीं हो रहे हैं, यानी फंगस के अटैक तो नहीं हो रहा है, तो तुरंत आपको काट करके हटा देना है। देखिए ये जो fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये थोड़ा सा एडवांस fertilizer है, थोड़ा सा तरीके से मैंने इसको बनाई और इसी को ही एक नॉर्मल वर्जन भी आपको दिखा रही हूँ। तो सबसे पहले देखिए ये लिया है मैंने बनाना पील fertilizer. इसको मैंने थोड़ा सा अच्छे से बना लिया, किस तरीके से पहले मैं आपको बता देती हूँ। ये जो बनाना पील fertilizer आप देख रहे हो ये एक मंथ का पुराना है। इसका रेडी करने के तरीका बताने से पहले देखिए आपको एक नॉर्मल तरीका बता देती हूँ। बनाना पील को आपको इस तरह देखिए छोटा-छोटा टुकड़ा में काट कर लेना है, पानी में भिगो देना है एक से दो दिन के लिए। तो इस तरह आपको नॉर्मल बनाना पील fertilizer मिल जाएगा। और अभी जो आपको दिखा रही हूँ, जो मैं एक मंथ तक बना के रखी हूँ, देखिए इस तरीके से इसमें मैंने देखिए जहाँ तक आपको पानी दिख रहा है यहाँ तक पानी भर लिया था। उसके बाद इसमें मैंने मिलाया था बनाना पील छोटा-छोटा टुकड़ा करके और साथ में 10 से 20 ग्राम जगरी यानी गुड़ मिला दिया था। तो ऐसे बन गए हैं ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग एक बनाना पील fertilizer. इसको आप बायो एंजाइम भी कह सकते हो बनाना पील का। आप भी चाहते हो सिर्फ गुलाब नहीं, आपका garden में जितना फ्लावरिंग फ्रूटिंग plant है अच्छा तरीके से उसमें फ्लावरिंग हो पाए, फ्रूटिंग हो पाए, तो इस तरीके से आप भी बायो एंजाइम के तरह बनाना पील fertilizer को बना लीजिए। तो फाइनल fertilizer हमको किस तरीके से रेडी करना है, आपको लेना है बनाना पील fertilizer. एक पार्ट बनाना पील fertilizer आपको लेना है, इसके साथ दोगुना तीन गुना पानी आपको ऐड कर देना है। तो पानी और बनाना पील को अच्छा से मिलाने के बाद आपको और एक चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा। ये दो चीज़ आपको डालना ही डालना है गुलाब plant में अच्छा से फ्लावरिंग लेने के लिए और ग्रोथ को बढ़ाने के लिए। तो कौन सा चीज़ है देखिए आपको दिखा रही हूँ। जैसे मैंने पानी डाल दिया है और ग्लास का नाप भी आपको दिखा दिया है, मैं थोड़ा सा ही लिया है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग बनाना पील fertilizer था। और इसके साथ मैं अभी मिला दूंगी कॉफ़ी पाउडर। तो कॉफ़ी पाउडर मैं कितना मिलाऊंगी देखिए, एक टीस्पून, एक टीस्पून ही काफ़ी है। ये सॉल्यूशन जो आपको बता रही हूँ आपका गुलाब का plant में हर दस दिन में दे देना है। और जिस एरिया पे बारिश लगातार हो रही है तो बारिश में आप कोई fertilizer आपको नहीं देना है।
बारिश थोड़ा सा रुक जाए, अच्छा सा सनलाइट भी आना शुरू हो जाए, उसके बाद ही आप कोई भी fertilizer plant में दे दिया करिए। तो आप थोड़ा सा रुक जाइए। जैसे मेरा एरिया में लगातार तो बारिश नहीं हो रहे हैं, पर बीच बीच में हो रहे हैं। तो मैंने देखिए इस तरीके से fertilizer आज दे रही थी गुलाब plant में, तो आपके साथ भी ये वीडियो शेयर कर दिया है। बहुत ही बढ़िया ये fertilizer आपका गुलाब plant में काम करेगा फ्रेंड्स। आप मिनिमम दो बार इस्तेमाल करके देखिए, दस दिन का गैप में आप इस fertilizer को इस्तेमाल करके देखिए और कुछ भी मत डालिए, आप देख ही पाएंगे आपका गुलाब का plant में कितना सारा ग्रोथ आना चालू हो गए हैं। क्योंकि इस fertilizer में मैंने मिलाई बनाना पील fertilizer, जो plant को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, plant में कलियां लेके आते हैं और साथ में कॉफ़ी पाउडर में है काफ़ी सारा न्यूट्रिएंट, साथ में ये plant को, गुलाब का सॉइल को पीएच को अच्छा से मेंटेन करेगा, सॉइल को एसिडिक बना के रखेगा। और सॉइल एसिडिक होने के कारण में जितना ही हम plant में fertilizer देते हैं, plant अच्छा से इंटेक कर पाते हैं। तो इस तरीके से गुलाब आपका plant में भी खिलना शुरू हो जाएगा। तो fertilizer देने के बाद आपको करना क्या है, जैसे मिट्टी हल्का सा ड्राई हो जाए आपको अच्छा से गुड़ाई भी कर देना है। और अब बारिश का मौसम है, plant में आप कोई नाइट्रोजन fertilizer ना भी देंगे तभी plant में अच्छा तरीके से नाइट्रोजन fertilizer मिलते ही रहेगा, क्योंकि बारिश का पानी में अच्छे से नाइट्रोजन fertilizer रहता है। बारिश का पानी में काफ़ी सारा मिनरल्स भी रहता है। तो plant को बारिश में रख दीजिए, पर बीच-बीच में आप फंगिसाइड भी देना मत भूलिए। कुछ भी नहीं है तो आप कम से कम हल्दी का पाउडर गुलाब का plant में आपको ज़रूर इस्तेमाल कर लेना है। और कोई इंसेक्ट आप तो फिलहाल लगता नहीं है बरसात का टाइम पे, सिर्फ फंगस से plant को आपको बचाना है। बीच-बीच में फंगिसाइड का स्प्रे भी आप कर दीजिए। जैसे ही बारिश ख़त्म हो जाएगा तुरंत आपको फंगिसाइड का स्प्रे भी कर देना है, तो plant फंगस से भी बचा रहेगा। और इस तरीके से आप गुलाब plant को केयर करिए। सिर्फ मिट्टी को गुड़ाई करना है। plant में आपको किस तरीके से fertilizer, कौन सा fertilizer देना है फ्लावरिंग के लिए, अच्छा ग्रोथ के लिए, वो भी बता दिया है। plant को सनलाइट पे रखिए, plant को बारिश का पानी भी दीजिए और फंगिसाइड से plant को अच्छा से फंगस से बचा लीजिए। इतना ही काम आपको करना है, बहुत ही सिंपल। ये तो हम रेगुलर बेसिस पे गुलाब plant में करते ही रहते हैं। और सिर्फ इतना ही काम करके आप देख ही पाएंगे कि अगस्त मंथ का शुरुआत से ही आपका plant में ग्रोथ आना चालू हो जाएगा। वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करिए। मेरे साथ जुड़ने के लिए चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं हमारा नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय।